हिल स्टेशन पर पत्ती विराट संग क्वालिटी टाइम बिता रही अनुषका शर्मा शेयर की रोमांटिक तस्वीर बॉलेवुड की एक ट्रेस अनुषका शर्मा काफी समय से अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स को लेकर सुर्खियों में है हाला कि इस बारे में अभी तक कोई अफिशियल आनौस में इन सामने नहीं आई है लेकिन इन दिनों अनुषका विराट कोहली के साथ क्वालिटी टाइम बिताने में काफी व्यस्त है गौर तलब है भारतिये क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली एक अच्छे क्रिकेट के साथ साथ एक अच्छे पती भी है जो कि समय मिलते ही पतनी के साथ सेर पर निकल जाते है ऐसे में जाहिर है कि अपने काम के साथ साथ विराट अपनी फैमिली को भी पूरा टाइम देते हैं इस दोरान दरसल हाल ही में विराट कोहली ने अपने इंस्टाग्राम पर फोटो शेर की जिसमें वेह हिल स्टेशन पर अनुश्का के साथ नजरा रहे हैं विराट कोहली ग्रे टीशर्ट और ब्लाक शॉर्ट्स में काफी कूल नजर आ रही हैं तो वहीं अनुष का ब्लाक ड्रेस में काफी खूबसूरत दिख रही हैं बता दें कि 3 नवंबर से बांगलादेश के खिलाफ शुरू हो रही 3 मैचों की टीडट सीरीच से विराट कोहली को आराम दिया गया और वो 14 नवंबर से शुरू हो रही 2 मैचों की टेस्ट सीरीच से टीम में वापसी करेंगे इस सिलसले में यदि बात अनुश्का के वर्क फ्रंट की करें तो वो फिल्मों से दूर बेव सीरीच को प्रड्यूस करने में अपना ध्यान लगा रही है इसके अलावा वेर पती और भारतिय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली के साथ अक्सर मैच के दोरान नजर आती है हाला कि हाल ही में अनुश्का ने एक बड़ी उपलब्धी पाई जिसके मताबिक अनुश्का शर्मा कोप और चेउन इंडिया की 2019 की शीर्षपचास सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में 49 नंबर पर चुना गया जी हाँ ऐसे में वे इस लिस्ट में शामिल होने वाली सबसे कम उमर की महला है अनुश्का हिंदी फिल्म जगत की अकेली अभिनेत्री हैं जो इस लिस्ट में जगह बना पाई हैं खबरों की माने तो अनुश्का भरवाखान और रोहिद शेटी की फिल्म सत्य पेसत्ता के री मेक में नजर आ सकती है इस फिल्म में रितिक रोशन को भी कास्ट किया जाएगा